स्वागत है दोस्तो अपका हमारे अपने चाइनल ओल इन वन में दोस्तो आज हम देखेंगे कि एक्वरियम के अंदर जो फिशेस होती है हमने अपने घर में रखी हुई वो मर क्यों जाती है किस रिजर्ण की वज़़से वो मर जाती है ऐसा क्या होता है कि उसके वज़़से जादा दिन तक वो फिशेस अपने घर में नहीं रह पाती है दोस्तो फिशेस के मरने के दो रिजन होते है सबसे इंपॉर्डन जो दो रिजन होते है वो तो है पानी की वाटर कॉलिटी और दूसरी चीज होती है दोस्तों जो पानी का टेंपरेचर अगर ये दो चीज़े अगर मेंटन में रहे तो कभी भी आपके एक्वरेम की जो फिशेस होती है वो नहीं मरेगी जो पानी आप अपने फिश टैंग में यूज़ करेंगे उस पानी का यूज़ आप बोरवेल या किसी कुवे से ले अगर आप मुनिसिपल्टी का पानी यूज़ करते हैं तो उसके वज़े से आपकी फिश मर सकती है तो आप अपने बोरवेल का या अपने कुवे का पानी ही डाले दूसरी बात यह होती है कि आपके पानी का टेंपरेचर कितना है इसके उपर ही वो फिश की इस तरह से बढ़ती है या फिर मर जाती है या डिपेंड होता है अगर आप अपने पानी का temperature कंट्रोल करते हैं तो मैं बता रहा हूँ कि आपकी fish कभी नहीं मरेगी दातर fishes जो होती है वो थन के मोसम में मर जाती है क्योंकि पानी का जो temperature होता है वो बहुत कम हो जाता है गर्मी के मोसम में इस तरह के problem बहुत कम आते हैं पर थन के मोसम में बहुत सारी fishes मर जाती है क्योंकि बहुत से लोग ये जो hitters होता है कुछ use नहीं करते हैं दोस्तों मैं एक एक करके मेरे पास जितने भी fishes है इनको कितना temperature चाहिए पानी का मैं आपको ये बताऊंगा सबसे पेरी fish में आपको बता रहा हुए giant gurami है giant gurami के लिए 20 degree Celsius to 30 degree Celsius का temperature लगता है तब ही वो survive कर पाती है fish tank के अंदर उसके बाद है जो alligator gar जो उसके पिछे वाले side में alligator गा उसको 11 degree Celsius to 23 degree Celsius का temperature लगता है तब ही वो survive कर पाएगी वरना वो धीरे धीरे मर जाती है उसके बाद आती है fish tank clown knife fish जो पिछे वाले side में आप देख रहे होगे clown knife fish उसके लिए temperature लगता है 23 degree Celsius to 27 degree Celsius तब ही और एप आती है मैं देखो रेट बिली पिराना रेट बिली पिराना के लिए 24 degree Celsius to 28 degree Celsius का temperature लगता है तब ही वो survive कर पाती है उसके बाद आता है यह turtle जो जो turtle मेंने जो turtle है इसके लिए temperature चाहिए 25 to 30 degree Celsius तक वो आराम से रहे पाता है क्योंकि यह turtle है उसके बाद में आता है पिकॉक बास फिश जो मैंने आपको पहले वीडियो में बताई थी मेरे पास है दूसरे फिश टांग में उसके लिए temperature 21 to 27 degree Celsius लगता है तब ही वो survive कर पाती है चर मेंटन करने की ज़्यादा तर प्रॉब्लम्स जो होती है धन में आती है गर्मी के मोसम में इस तरह की प्रॉ अगर आपको इसको पर्चस करना है तो आप इसे डिस्क्रिप्समें में लिंक दी है वहां से डाउलोर कर सकते हैं इसके उपर एक हरे कलर का बड़न होता है यह temperature आप इसे कम ज्यादा कर सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है 34, 32, यह तक 21, 12, 14, 16, 18, 20, 24 ऐसा लिखा हुआ है इससे आप कंट्रोल कर सकते हैं पर रिशेक करने के लिए मैं हिटर के उपर डिपेंड नहीं रहता हो क्योंकि हीटर कभी-कभी पानी ज्यादा गर्म करतेता है तो इसके लिए मैंने आप एक डिजिटल थर्मामेटर लगा क अगर आप इसे परचस करना चाते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी होई वासे आपको उसे परचस कर सकते हो बस इतना ही दोस्तों अगले आने वाली वीडियो में आपको मैं हर एक फिश को एक छोटे फिश टैंग में डालके उसको बारे में पूरा डिटेल्स ब ना भूले और साथी बेल आइक और को दबाना ना भूले और शेर लाइक का बटन जरूर दबाए